नमस्कार, भारतवाणी से मैं कविता स्वागत करती हूँ आप सबका। श्रीमद् अध्यात्म रामायण संपूर्ण पाठ की मेरी इस श्रृंखला की चौदहवीं कड़ी में हम पढ़ रहे हैं अयोध्या कांड से पंचम सर्ग। आज हो रहा है भगवान श्री राम का वन गमन। तो चलिए प्रारंभ करते हैं आज का पाठ। श्री महादेव उवाच। आयान्तं नागरा दृष्ट्वा मार्गे रामं सजानकीं लक्ष्मणेन समं वीक्ष्य ऊचुः सर्वे परस्परं। कैकेय्या वरदानादि श्रुत्वा दुःखसमावृताः। बत राजा दशरथः सत्यसन्धं प्रियं सुतं। स्त्रीहेतोरत्यजत्कामी तस्य सत्यात्मता कुतः। कैकेयी वा कथं दुष्टा रामं सत्यं प्रियङ्करम्। विवासयामास कथं क्रूरकर्माति मूढधीः। हे जना नात्र वस्तव्यं गच्छामो अद्यैव काननं। यत्र रामः सभार्यश्च सानुजो गन्तुमिच्छति। पश्यन्तु जानकीं सर्वे पादचारेण गच्छतीं। पुंभिः कदाचिद्दृष्ट्वा वा जानकी लोकसुन्दरी। सापि पादेन गच्छन्ती जनसङ्घेष्वनावृता। रामोऽपि पादचारेण गजाश्वादिविवर्जितः। गच्छति द्रक्ष्यथ विभुं सर्वलोकैकसुन्दरं। राक्षसी कैकेयी नाम्नी जाता सर्वविनाशिनी। रामस्यापि भवेद् दुःखं सीतायाः पादयानतः। बलवान् वेधिरेवात्र पुं प्रयत्नो हि दुर्बलः। इति दुःखाकुले वृन्दे साधूनां मुनिपुङ्गवः।
तो श्री महादेव जी उमा को सुनाते हुए श्री राम की कथा कहते हैं आगे कि जानकी और लक्ष्मण सहित श्री रामचंद्र जी को मार्ग में आते देख और कैकेयी के वरदान आदि का समाचार सुन समस्त नगरवासी दुखातुर होकर आपस में कहने लगे, हाय कामवश राजा दशरथ ने अपने सत्यपरायण प्रिय पुत्र को स्त्री के कारण छोड़ दिया। उसकी सत्यपरायणता कैसे रही? और दुष्टा कैकेयी ने भी सत्यवादी और प्रियकारी राम को क्यों वनवास दिया? वह ऐसी क्रूर कर्मा और हत बुद्धि क्यों हो गई? भाइयों, अब हमें भी यहाँ नहीं रहना चाहिए। हम भी आज ही श्री राम के साथ वन को चलेंगे। जहाँ स्त्री और छोटे भाई सहित राम जाना चाहते हैं, वहीं हम भी पहुँचेंगे। देखो तो आज जानकी जी पैदल चल रही हैं। हाय, जिस त्रिलोक सुंदरी जानकी को पहले कभी किसी पुरुष ने शायद देखा ही न हो, वही आज बिना किसी पर्दे के जन समूह में पैदल चल रही हैं। भाइयों, इन सर्वलोकैक सुंदर भगवान राम की ओर भी देखो, ये भी आज बिना हाथी घोड़े के पैदल ही चले जा रहे हैं। और ये देखो, ये कैकई नाम की राक्षसी सबका नाश करने के लिए उत्पन्न हुई है। भाई, इन सीता जी के पैदल चलने से राम जी को भी तो बड़ा दुख होता होगा, किंतु किया क्या जाए, इसमें दैव ही प्रबल है। पुरुष का प्रयत्न सर्वथा असमर्थ है। अब्रवीद्वाम देवो अथ साधूनां संघमध्यगः मानुषोचथ रामं वा सीतां वा वच्मि तत्त्वतः। एष रामः परो विष्णुरादिनारायणः स्मृतः। एषा सा जानकी लक्ष्मीर्योगमायेति विश्रुता। असौ शेषस्तमन्वेति लक्ष्मणाख्यश्च साम्प्रतम्। एष मायागुणैर्युक्तस्तत्तदाकारवानिव। एष एव रजोयुक्तो ब्रह्मा भूद्विश्वभावनः। सत्त्वाविष्टस्तथा विष्णुस्त्रिजगत्प्रतिपालकः। एष रुद्रस्तामसोऽन्ते जगत्प्रलयकारणं।
एष मत्स्यः पुरा भूत्वा भक्तं वैवस्वतं मनुं। नाव्यारोप्य लयस्यान्ते पालयामास राघवः। समुद्रमथने पूर्वं मन्दरे सुतलं गते। आधारयस्त्वपृष्ठे इन्द्रिं कूर्मरूपी रघुत्तमः। महिरसातलं याता प्रलये सुकरो अभवत्। तोलयामास दंष्टाग्रे तां क्षोणीं रघुनन्दनः। नारसिंहं वपुः कृत्वा प्रह्लादवरदः पुरा। त्रैलोक्यकण्टकं रक्षः पाटयामास तन्नखैः। पुत्रराज्यं हृतं दृष्ट्वा ह्यदित्या याचितः पुराः। वामनत्वमुपागम्य याञ्चया चाहरत् पुनः। दुष्टक्षत्रियभूभारनिवृत्त्यै भार्गवोऽभवत्। स एव जगतां नाथ इदानीं रामतां गतः। रावणादीनि रक्षांसि कोटिशो नेह नेष्यति।
तो इस प्रकार जब सब लोग बात कर ही रहे थे राम सीता को वन जाते हुए देखकर, तो साधु समाज को दुखातुर देख मुनिवर वामदेव उनके बीच में आकर कहने लगे कि मैं आप लोगों को वास्तविक बात बताता हूँ। आप इन राम और सीता के लिए किसी प्रकार की चिंता न करें। ये राम आदि नारायण भगवान विष्णु हैं और ये जानकी जी योग माया नाम से विख्यात श्री लक्ष्मी जी हैं। इस समय जो लक्ष्मण नाम धारण कर इनका अनुगमन कर रहे हैं, ये शेष जी हैं। ये पुरुषोत्तम भगवान ही माया के गुणों से युक्त होकर विभिन्न आकार वाले से प्रतीत हुआ करते हैं। रजोगुण से युक्त होकर ये ही विश्व रचयिता ब्रह्मा जी हुए हैं और सत्व गुण विशिष्ट होने पर ये ही त्रिलोक रक्षक भगवान विष्णु होते हैं तथा कल्पांत में तमोगुण का आश्रय कर ये ही जगत का प्रलय करने वाले रुद्र होते हैं। पूर्व काल में इन्हीं रघुनाथ जी ने मत्स्य रूप होकर अपने भक्त वैवस्वत मनु को नाव में बैठाकर प्रलय काल के समय उनकी रक्षा की थी।
समुद्र मंथन के समय जब मंदराचल पाताल लोक को जाने लगा, तब इन्हीं रघुनाथ जी ने कूर्म रूप होकर उसे अपनी पीठ पर धारण किया था। प्रलय काल में जब पृथ्वी रसातल को चली गई तो ये शूकर रूप हुए और उस पृथ्वी को अपनी दाढ़ों पर उठा लिया। इसी प्रकार एक बार प्रहलाद को वर देने के लिए इन्होंने नृसिंह का रूप धारण किया और तीनों लोकों के कंटक रूप दैत्यराज हिरण्यकशिपु को अपने नखों से फाड़ डाला। एक बार अपने पुत्र इंद्र का राज्य गया हुआ देख जब अदिति ने इनसे प्रार्थना की, तब इन्होंने वामन रूप धारण कर याचना करके उसे फिर लौटा लिया। इन्होंने पृथ्वी के भार रूप दुष्ट क्षत्रिय गणों को नष्ट करने के लिए भृगुपुत्र परशुराम का रूप धारण किया था। वे ही जगत प्रभु इस समय राम रूप से प्रकट हुए हैं और अब ये रावण आदि करोड़ों राक्षसों का वध करेंगे। यही है श्री राम के वन गमन का हेतु। मानुषेणैव मरणं तस्य दृष्टं दुरात्मनः राज्ञा दशरथेनापि तपसाराधितो हरिः। पुत्रत्वाकाङ्क्षया विष्णोस्तदा पुत्रो भवद्धरिः। स एव विष्णुः श्रीरामो रावणादिवधाय हि। गन्ताद्यैव वनं रामो लक्ष्मणेन सहायवान्। एषा सीता हरेर्माया सृष्टिस्थित्यन्तकारिणी। राजा वा कैकेयी वापि नात्र कारमण्वपि। पूर्वेद्युर्नारदः प्राह भूभारहरणाय च। रामोऽप्याह स्वयं साक्षाच्छ्वो गमिष्याम्यहं वनम्। अतो रामं समुद्दिश्य चिन्तां त्यजत बालिशाः। राम रामेति ये नित्यं जपन्ति मनुजा भुवि। तेषां मृत्युभयादीनि न भवन्ति कदाचन। का पुनस्तस्य रामस्य दुःखशङ्का महात्मनः। रामनाम्नैव मुक्तिः स्यात् कलौ नान्येन केनचित्। मायामानुषरूपेण विडम्बयति लोककृत्। भक्तानां भजनार्थाय रावणस्य वधाय च।
राज्ञश्चाभीष्ट सिद्ध्यर्थं मानुषं वपुराश्रितः इत्युक्त्वा विररामाथ वामदेवो महामुनिः। श्रुत्वा ते अपि द्विजाः सर्वे रामं ज्ञात्वा हरिं विभुं। जहुर्हृत्संशयग्रन्थिं राममेवान्वचिन्तयन्। य इदं चिन्तये नित्यं रहस्यं रामसीतयोः। तस्य रामे दृढा भक्तिर्भवेद्विज्ञानपूर्विका। रहस्यं गोपनीयं वो यूयं वै राघव प्रियाः। इत्युक्त्वा प्रययौ विप्रस्ते अपि रामं परं विदुः। तो वामदेव जी आगे बताते हुए उन सब लोगों को कहते हैं कि श्री राम का वनगमन रावण के वध हेतु हो रहा है। उस दुरात्मा रावण की मृत्यु तो मनुष्य के हाथ ही बधी है। महाराज दशरथ ने अपने पूर्व जन्म में तपस्या द्वारा भगवान विष्णु की इसीलिए आराधना की थी कि वे उनके यहाँ पुत्र रूप से अवतार लें और इसीलिए भगवान इनके यहाँ पुत्र हुए हैं। वे विष्णु भगवान ही श्री रामचंद्र जी हैं। अब ये रावण के वध के लिए आज ही लक्ष्मण सहित वन को जाएँगे। ये सीता जी जगत की उत्पत्ति, स्थिति और प्रलय करने वाली साक्षात भगवान की माया है। इनके वन गमन में राजा या कैकेयी अणुमात्र भी कारण नहीं है। कल ही इनसे नारद जी ने पृथ्वी का भार उतारने के लिए प्रार्थना की थी। उस समय स्वयं राम ने भी उनसे यही कहा था कि कल मैं वन को जाऊँगा। अतः हे भोले भाले मेरे भाइयों, आप लोग राम के लिए कोई चिंता ना करें। संसार में जो लोग नित्य प्रति राम राम जपा करते हैं, उनको भी किसी समय मृत्यु के भय आदि कभी नहीं होते। फिर उन महात्मा राम के लिए तो दुख की शंका भला कैसे हो सकती है? कलयुग में तो एकमात्र राम नाम से ही मुक्ति हो सकती है और किसी उपाय से नहीं। ये जगत करता प्रभु भक्तों को गुण कीर्तन का सुयोग देने के लिए और रावण को मारने के लिए ही माया मानुष रूप से संसार में लीला कर रहे हैं। इसके सिवा राजा दशरथ की मनोरथ सिद्धि के लिए भी इन्होंने यह मनुष्य शरीर धारण किया है। ऐसा कहकर महामुनि वामदेव जी मौन हो गए। अब यह सुन वहाँ एकत्रित हुए सब द्विज गणों ने भी भगवान राम को सर्वव्यापक श्री विष्णु भगवान जाना और वे अपने हृदय का संशय छोड़कर श्री रामचंद्र जी का ही स्मरण करने लगे। और जो पुरुष नित्य प्रति राम और सीता के इस रहस्य का मनन करेगा, उसकी भगवान राम में विज्ञान के सहित दृढ़ भक्ति हो जाएगी।
आप सब लोग राम के परम प्रिय हैं, अतः इस रहस्य को सदा गुप्त रखें। ऐसा कह विप्रवर वामदेव जी वहाँ से चले गए और पुरजनों ने भी जान लिया कि राम तो परमात्मा है, अब उनकी चिंता करना व्यर्थ है। ततो रामः समाविश्य पितृगेहमवारितः गन्तुं कृतधियः शीघ्रमाज्ञापयतु नः पिता। इत्युक्ता सहसोत्थाय चीराणि प्रददौ स्वयं। रामाय लक्ष्मणायाथ सीतायै च पृथक् पृथक्। रामस्तु वस्त्राण्युत्सृज्य वन्यचीराणि पर्यधात्। लक्ष्मणोऽपि तथा चक्रे सीता तन्न विजानति। हस्ते गृहीत्वा रामस्य लज्जया मुखमैक्षत। रामो गृहीत्वा तच्चीरमंशुके पर्यवेष्टय। तद्दृष्ट्वा रुरुदुः सर्वे राजदाराः समन्ततः। वसिष्ठस्तु तदाकर्ण्य रुदितं भर्त्सयन् रुषा। कैकेयीं प्राह दुर्वृत्ते राम एव त्वया वृतः। वनवासाय दुष्टे त्वं सीतायै किं प्रयच्छसि। यदि रामं समन्वेति सीता भक्त्या पतिव्रता। दिव्याम्बरधरा नित्यं सर्वाभरणभूषिता। रमयत्वनिशं रामं वनदुःखनिवारिणी। राजा दशरथोऽप्याह सुमन्त्रं रथमानय। तब राम जी ने बिना किसी रोक टोक के पिता के महल में प्रवेश किया और लक्ष्मण तथा सीता सहित वहाँ पहुंचकर कैकेयी माँ से कहा, माता जी आपके कथनानुसार हम तीनों वन को जाने के लिए तैयार होकर आ गए हैं। अब शीघ्र ही पिताजी हमें आज्ञा दें। तो राम के ऐसा कहने पर कैकेयी ने सहसा उठकर स्वयं ही राम, लक्ष्मण और सीता को अलग अलग वलकल वस्त्र दिए। तब रामचंद्र जी ने अपने राजोचित वस्त्रों को उतार कर वनवासियों के से वस्त्र धारण किए। लक्ष्मण जी ने भी ऐसा ही किया, किंतु सीता जी उन्हें पहनना नहीं जानती थी। अतः उन वस्त्रों को हाथ में लेकर वे लज्जापूर्वक राम जी की ओर देखने लगी। तब रामचंद्र जी ने उस चीर को लेकर सीता जी के वस्त्रों पर ही लपेट दिया।
यह देखकर रनिवास की सभी स्त्रियाँ रोने लगी। तब वशिष्ठ जी ने उनके रोने का शब्द सुनकर क्रोधित हो कैकेयी को डांटते हुए कहा, ऐ दुशीले, तूने तो केवल राम के वन जाने का ही वर मांगा है ना, फिर तू सीता को भी वन के वस्त्र क्यों देती है? यदि पतिव्रता सीता भक्तिवश राम के साथ जाना चाहती है तो वह समस्त आभूषणों से विभूषित और दिव्य वस्त्र धारण किए हुए ही जाए तथा नित्य प्रति राम के वनवास दुख को दूर करती हुई उनको आनंदित करे। रथमारुह्य गच्छन्तु वनं वनचर प्रियाः इत्युक्त्वा राममालोक्य सीतां चैव सलक्ष्मणं दुःखान्निपतितो भूमौ रुरोदाश्रु परिप्लुतः आरुरोह रथं सीता शीघ्रं रामस्य पश्यतः। रामः प्रदक्षिणं कृत्वा पितरं रथमारुहत्। लक्ष्मणः खड्गयुगलं धनुस्तूणीयुगं तथा गृहीत्वा रथमारुह्य नोदयामास सारथिं। तिष्ठ तिष्ठ सुमन्त्रेति राजा दशरथोऽब्रवीत्। गच्छ गच्छेति रामेण नोदितो चोदयद्रथम्। रामे दूरं गते राजा मूर्छितः प्रापतद्भुविः। पौरास्तु बालवृद्धाश्च वृद्धा ब्राह्मणसत्तमाः। तिष्ठ तिष्ठेति रामेति क्रोशन्तो रथमन्वयुः। राजा रुदित्वा सुचिरं मां नयन्तु गृहं प्रति। कौसल्याया राममातुरित्याह परिचारकान्। किञ्चित् कालं भवेत् तत्र जीवनं दुःखितस्य मे। अत ऊर्ध्वं न जीवामि चिरं रामं विना कृतः। ततो गृहं प्रविश्यैव कौसल्यायाः पपातः। मूर्छितश्च चिराद् बुद्ध्वा तूष्णीमेवावतस्थिवान्। तो महाराज दशरथ ने सुमंत्र से कहा कि सुमंत्र रथ ले आओ, वनवासियों के प्रिय ये राम आदि रथ पर चढ़कर ही वन को जाएँगे। ऐसा कह वे सीता और लक्ष्मण के सहित राम को देखकर दुख से पृथ्वी पर गिर पड़े और आँखों में आँसू भरकर रोने लगे। तब राम जी के देखते देखते शीघ्र ही सीता जी भी रथ पर चढ़ी। फिर रामचंद्र जी पिता की परिक्रमा कर रथारूढ़ हुए और उनके पीछे दो खड्ग तथा दो धनुष और तरकश लेकर लक्ष्मण जी सवार हुए और सारथी से रथ हाँकने को कहा।
तब राजा दशरथ कहने लगे, सुमंत्र, ठहरो ठहरो। किंतु रामचंद्र जी ने चलो चलो कहकर शीघ्रता करने को कहा। इसलिए सुमंत्र ने रथ हाँक दिया। राम के दूर निकल जाने पर महाराज मूर्छित होकर पृथ्वी पर गिर पड़े। तदनंतर समस्त पुरवासी बालक, वृद्ध और वयोवृद्ध मुनिगण, हे राम, ठहरो, मत जाओ। इस प्रकार चिल्लाते हुए रथ के पीछे पीछे चल दिए। राजा दशरथ बहुत देर तक रोते रहे। फिर उन्होंने अपने सेवकों से कहा, मुझे राम की माता कौशल्या के घर ले चलो। मुझ दुखिया का वहाँ रहकर कुछ काल जीना हो सकता है, किंतु राम से रहित होकर अब मैं अधिक काल जीवित नहीं रह सकूँगा। तब कौशल्या के घर पहुँचते ही राजा अचेत होकर पृथ्वी पर गिर पड़े। फिर बहुत देर पीछे चेत होने पर वे चुपचाप बैठे रहे। रामस्तु तमसा तीरं गत्वा तत्रावसत् सुखी। जलं प्राश्य निराहारो वृक्षमूले अस्वपद्विभुः। सीतया सह धर्मात्मा धनुष्पाणिस्तु लक्ष्मणः। पालयामास धर्मज्ञः सुमन्त्रेण समन्वितः। पौराः सर्वे समागत्य स्थितास्तस्या विदूरतः। शक्ता रामं पुरं नेतुं नो चेद् गच्छामहे वनम्। इति निश्चयमाज्ञाय तेषां रामोऽतिविस्मितः। नाहं गच्छामि नगरमेते वै क्लेशभागिनः। भविष्यन्तीति निश्चित्य सुमन्त्रम् इदम् अब्रवीत्। इदानीमेव गच्छामः सुमन्त्ररथमानय। इत्याज्ञप्तः सुमन्त्रोऽपि रथं वाहैरयोजय। आरुह्य रामः सीता च लक्ष्मणोऽपि ययुर्द्रुतम्। अयोध्याभिमुखं गत्वा किञ्चिद् दूरं ततो ययुः। ते अपि रामं दृष्ट्वैव प्रातरुत्थाय दुःखिताः। रथनेमिगतं मार्गं पश्यन्तस्ते पुरं ययुः। हृदि रामं ससीतं ते ध्यायन्तस्तस्थुरन्वहम्। सुमन्त्रोऽपि रथं शीघ्रं नोदयामास सादरं। स्फीताञ्जनपदान् पश्यन् रामः सीता समन्वितः।
गंगातीरं समागच्छ शृङ्गवेरा विदूरतः। गङ्गां दृष्ट्वा नमस्कृत्य स्नात्वा सानन्दमानसः। इधर श्री रामचंद्र जी तमसा नदी के तट पर पहुंचकर वहां सुखपूर्वक रहे और रात्रि के समय बिना कुछ आहार किए केवल जल पीकर सीता जी के सहित वृक्ष के नीचे सो गए तथा सुमंत्र के सहित धर्मात्मा लक्ष्मण जी धनुष लेकर उनकी रक्षा करते रहे। उनके पास ही समस्त पुरवासी आकर ठहर गए। उन्होंने निश्चय किया कि हम या तो राम को अयोध्या लौटा ले चलेंगे, नहीं तो हम भी इनके साथ वन को ही चले जाएंगे। रामचंद्र जी को उनके इस निश्चय का पता चलने पर अति विस्मय हुआ और उन्होंने यह सोचकर कि मैं तो अयोध्या को लौटूंगा नहीं और वे व्यर्थ वन में क्लेश भोगेंगे, सुमंत्र को बुलाकर कहा, सुमंत्र तुम रथ ले आओ, हम अभी चलेंगे। तो राम की ऐसी आज्ञा होने पर सुमंत्र ने रथ में घोड़े जोत दिए। तब राम, लक्ष्मण और सीता उस पर चढ़कर शीघ्रता से चले। उन्होंने अपना रथ कुछ दूर अयोध्या की ओर ले जाकर फिर वन की ओर बढ़ाया। प्रातःकाल होने पर पुरवासियों ने उठकर जब राम को न देखा तो वे अत्यंत दुखी हुए और रथ के पहियों की लीक के मार्ग को देखते हुए वे अयोध्यापुरी में लौट आए तथा प्रतिदिन हृदय में राम और सीता का ध्यान करते हुए वहां रहने लगे। इधर सुमंत्र ने भी शीघ्र ही आदर पूर्वक अपना रथ बढ़ाया। तब सीता के सहित श्री रामचंद्र जी विस्तृत देशों को देखते हुए श्रृंगवेरपुर के पास गंगा जी के तट पर पहुंचे और गंगा जी को देखकर उन्होंने प्रसन्न चित्त से नमस्कार करके स्नान किया। शिंशपा वृक्ष मूले स निषसाद रघुत्तमः ततो गुहो जनैः श्रुत्वा रामागम महोत्सवम्। सखायं स्वामिनं द्रष्टुं हर्षातूर्णं समापतत् फलानि मधुपुष्पादि गृहीत्वा भक्ति संयुतः। रामस्याग्रे विनिक्षिप्य दण्डवत् प्रापतद्भुवि गुहमुत्थाप्य तं तूर्णं राघवः परिषस्वजे। सम्पृष्टकुशलो रामं गुहः प्राञ्जलिरब्रवीत् धन्योऽहमद्य मे जन्म नैषादं लोकपावन। बभूव परमानन्दः स्पृष्ट्वा ते अङ्गं रघूत्तम। नैषादराज्यमेतत्ते किङ्करस्य रघूत्तम। त्वदधीनं वसन्नत्र पालयास्मान् रघूद्वह। आगच्छ यामो नगरं पावनं कुरु मे गृहं। गृहाण फलमूलानि त्वदर्थं सञ्चितानि मे।
अनुगृह्णीष्व भगवन् दासस्ते अहं सुरोत्तम। रामस्तमाह सुप्रीतो वचनं शृणु मे सखे। न वेक्ष्यामि गृहं ग्रामं नववर्षाणि पञ्च च। दत्तमन्येन नो भुञ्जे फलमूलादि किञ्चन। राज्यं ममैतत्ते सर्वं त्वं सखा मे अतिवल्लभः। वटक्षीरं समानाय जटामुकुटमादरात् बबन्ध लक्ष्मणे नाथ सहितो रघुनन्दनः। जलमात्रं तु सम्प्राश्य सीतया सह राघवः। आश्रितं कुशपर्णाद्यैः शयनं लक्ष्मणेन हि। उवास तत्र नगरप्रासादाग्रे यथा पुरा। सुष्वाप तत्र वैदेह्या पर्यङ्क इव संस्कृते। ततो विदूरे परिगृह्य चापं स बाणतूणीरधनुः स लक्ष्मणः। ररक्ष रामं परितो विपश्यन् गुहेन सार्धं सशरासनेन।
तो श्री रामचंद्र जी श्रृंगवेरपुर के पास गंगा जी के तट पर पहुँच गए हैं। उन्होंने वहाँ गंगा जी में स्नान किया और फिर रघुश्रेष्ठ राम जी शिंशपा यानी सीसम के वृक्ष की छाया में बैठ गए। इसी समय निषाद राज गुह ने लोगों के मुँह से राम जी के आने का मंगल समाचार सुना। ये सुनते ही वह तुरंत अपने एकमात्र सखा और स्वामी श्री रघुनाथ जी को देखने के लिए प्रसन्न चित्त से भक्तिपूर्वक फल, शहद और पुष्पादि लेकर वहाँ आए गए और वह भेंट की सामग्री राम के आगे डालकर दंड के समान पृथ्वी पर गिर पड़ा। तब श्री रघुनाथ जी ने उसे तुरंत ही उठाकर गले लगा लिया। तदुपरांत राम जी के कुशल पूछने पर गुह ने हाथ जोड़कर कहा, हे लोक पावन, मैं धन्य हूँ। आज मेरा निषाद जाति में जन्म लेना सफल हो गया। हे रघुश्रेष्ठ, आपके अंग संग से मुझे परम आनंद प्राप्त हुआ है। हे रघुवर, आपके दास का यह नैषाद राज्य आप ही का है। इसलिए हे रघुनाथ जी, आप यहाँ रहकर हम लोगों की रक्षा कीजिए। चलिए नगर में पधार कर मेरा घर पवित्र कीजिए। हे भगवान, आपके लिए मैंने जो कुछ फल मूलादि एकत्रित किए हैं उन्हें स्वीकार कीजिए। हे सुरश्रेष्ठ, मैं आपका दास हूँ, मुझ पर कृपा कीजिए।
तब रामचंद्र जी ने प्रसन्न होकर उससे कहा, मित्र सुनो, मैं चौदह वर्ष तक किसी घर या गाँव में नहीं जा सकता और ना किसी और के दिए हुए फल मूल आदि ही खा सकता हूँ। मित्र, तुम्हारा यह संपूर्ण राज्य मेरा ही है और तुम भी मेरे अत्यंत प्रिय सखा हो। तदनंतर रघुनाथ जी ने फिर उससे वट का दूध मंगाकर लक्ष्मण सहित भली प्रकार संवार कर जटा जूट बांधे। लक्ष्मण जी ने कुश और पत्तों की एक शैया बना दी। उसी पर केवल जल पीकर सीता के सहित श्री रघुनाथ जी विराजमान हुए और पहले जिस प्रकार अयोध्यापुरी के महल में जनक नंदिनी के सहित सुसज्जित पलंग पर पौढ़ते थे, उसी प्रकार सो गए। उनके पास ही धनुष बाण और तरकश लिए हुए श्री लक्ष्मण जी धनुषधारी गुह के सहित धनुष चढ़ाकर इधर उधर देखते हुए श्री रामचंद्र जी की रखवाली करने लगे। तो श्री रामचंद्र जी का वन गमन हो गया है। अपने वन गमन की यात्रा के पहले पड़ाव पर हैं। इसके साथ ही हम यहाँ अयोध्या कांड से ये पांचवा सर्ग समाप्त करते हैं। इति श्रीमद् अध्यात्म रामायणे उमा महेश्वर संवादे अयोध्या कांडे पंचम सर्ग। जय श्री सीताराम, जय भारत।